Assalam o alaikum guys, today we are going to discuss about hydrogen bonding. Hydrogen bonding में सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। A weak bond between the partially positively charged hydrogen atom and partially negatively charged electronegative atom like fluorine, nitrogen and oxygen is called hydrogen bond. यानी वीक बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है between the positively charge hydrogen atom और हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, वो फ्लोरीन भी हो सकता है, नाइट्रोजन भी और ऑक्सीजन भी। उस वीक बॉन्ड को हम हाइड्रोजन बॉन्ड का नाम देते हैं और प्रोसेस को Hydrogen bonding कहते हैं। क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, इसकी वजह से हाइड्रोजन पर पार्शली पॉजिटिव और ऑक्सीजन पर पार्शली नेगेटिव चार्ज डेवलप हो जाता है। एग्जाम्पल देखते हैं सबसे पहले हाइड्रोजन फ्लोराइड की। दो एच एफ मॉलिक्यूल्स के दरमियान आप देख सकते हैं थ्री डॉटेड लाइन जो है ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है, ये हाइड्रोजन बॉन्ड को रिप्रेजेंट कर रही है। क्योंकि ये वीक बॉन्ड है इसलिए इसको डॉटेड लाइन से शो किया जाता है। एच एफ क्योंकि फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है, इसको जो है पीरियोडिक टेबल का डोन कहा जाता है इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से, इसलिए जो है मैंने हाइड्रोजन और फ्लोरीन के ऊपर आप देख सकते हैं कोई भी पार्शियल पॉजिटिव या पार्शियल नेगेटिव चार्ज जो है वो नहीं बनाया। नेक्स्ट हम अंडरस्टैंड करते हैं वाटर मॉलिक्यूल के अंदर Hydrogen bonding किस तरह से हो सकती है। दो वाटर मॉलिक्यूल्स आप देख रहे हैं, इनको लिंक किया हुआ है एक थ्री डॉटेड लाइन ने, जिसको आप एरो की मदद से मैंने शो भी किया हुआ है, एच भी लिखा हुआ है, इसका मतलब है ये ये क्या है, ये है हाइड्रोजन बॉन्ड। इन दोनों मॉलिक्यूल्स को जो है लिंक किया हुआ है हाइड्रोजन बॉन्ड ने, और इस वीक बॉन्ड की वजह से ऑक्सीजन पर पार्शियल नेगेटिव जबकि हाइड्रोजन पर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज जो है वो डेवलप हो चुका हुआ है। नेक्स्ट हम टाइप्स देखते हैं Hydrogen bonding की। Hydrogen bonding की मेनली दो ही टाइप्स हैं, इंटरमॉलिक्यूलर Hydrogen bonding और intramolecular hydrogen bonding. Let's understand them one by one. Intermolecular hydrogen bonding नाम ही शो कर रहा है, इंटर मतलब बिटवीन, मॉलिक्यूलर यानी दो मॉलिक्यूल के दरमियान जो बॉन्ड बनता है उसको हम कहते हैं कि ये इंटरमॉलिक्यूलर Hydrogen bonding है। Definition: hydrogen bond between the two molecules leading to their association is called intermolecular hydrogen bonding या एसोसिएशन भी देते हैं इसको नाम, क्योंकि ये दो मॉलिक्यूल्स को आपस में ज्वाइन कर देता है, दो मॉलिक्यूल्स का आपस में लिंक बना देता है, इसलिए इसको जो है हम एसोसिएशन भी कह सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर हम अगेन वाटर मॉलिक्यूल देखते हैं जो कि इस वक्त इंटरमॉलिक्यूलर Hydrogen bonding शो करा रहा है। आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर दो वाटर मॉलिक्यूल को लिंक किया हुआ है हाइड्रोजन बॉन्ड ने, थ्री डॉटेड लाइन ने, that is between two molecules, इसलिए हम इसको इंटरमॉलिक्यूलर Hydrogen bonding कह रहे हैं। Next intramolecular hydrogen bonding definition, अगर if facility for hydrogen bond is available within the same molecule then the bond formation is called intramolecular hydrogen bonding. Because of ring formation it is also called as chelation. यानी कि हाइड्रोजन बॉन्ड अगर within intra within the molecule अगर हाइड्रोजन बॉन्ड बन रहा है और उसकी वजह से रिंग फॉर्मेशन हो रही है तो उसको इंट्रामोलिकुलर Hydrogen bonding और कॉम्प्लेक्स की फॉर्मेशन की वजह से चिलेशन का नाम भी दिया जाता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं इसकी सेलिस एल्डिहाइड के अंदर आप देख सकते हैं इंट्रामोलिकुलर Hydrogen bonding हो रही है, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन एक ही मॉलिक्यूल से बिलोंग कर रहे हैं, इसलिए इन दोनों के दरमियान जो बॉन्ड बनेगा उसको हम इंट्रामोलिकुलर Hydrogen bonding का नाम देते हैं। क्योंकि यहाँ पर कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बन गया है तो इसको चिलेशन भी आप कह सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं effects of hydrogen bonding. Hydrogen bonding different factors के ऊपर डिफरेंटली जो है वो अफेक्ट करता है। अगर हम बात करें सोलुबिलिटी की तो इन, intramolecular Hydrogen bonding solubility जो है वो डिक्रीज करती है, जबकि इंटरमोलिकुलर Hydrogen bonding जो है वो सोलुबिलिटी को इंक्रीज करती है, क्योंकि ये यहाँ पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती, जबकि इंट्रामोलिकुलर Hydrogen bonding के अंदर जो है, अ, कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन होती है। यही वजह है कि ये कंपाउंड को सोलुबल नहीं होने देती और वहाँ पर रिस्ट्रिक्शन जो है वो करती है। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं इसकी हम। अ, यहाँ पर है ऑर्थोनाइट्रोफिनोल। आप देख सकते हैं कि जैसे ही इसके अंदर चिलेशन होती है यानी हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्मेशन होती है, इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्ड, अ, तो यहाँ पर एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बन गया, यानी ये रिस्ट्रिक्ट करेगा किसको, सोलुबिलिटी को। जबकि पैरा आइसोमर के अंदर आप देख सकते हैं हाइड्रोक्सिल और नाइट्रो ग्रुप बहुत डिस्टेंस है, एरो से शो भी किया हुआ है कि इंक्रीज डिस्टेंस की वजह से ये दोनों आपस में जो है वो इंट्रामोलिकुलर Hydrogen bonding नहीं कर सकते। यही वजह है कि ये वाटर के अंदर बहुत ईजिली सोलुबल हो जाएगा। किसकी मदद से, एसोसिएशन की मदद से। देन है एसिडिटी के ऊपर देख लेते हैं। इंट्रामोलिकुलर Hydrogen bonding जो है वो इंक्रीज करती है एसिडिटी को, इसका सेकंड नेम चिलेशन भी है, हमने पहले भी इसके बारे में डिस्कस किया था। अब ये एसिडिटी को क्यों इंक्रू-, ए, जो है वो इंक्रीज करती है, इसकी वजह ये है कि जितनी जल्दी हाइड्रोजन रिलीज होगा एसिडिटी उतनी इंक्रीज होगी, जबकि इंटरमोलिकुलर Hydrogen bonding जो है वो डिक्रीज कर देती है एसिडिटी को, क्योंकि यहाँ पर हाइड्रोजन को रिलीज कराना बहुत मुश्किल हो जाता है। एग्जाम्पल देखते हैं हम इसके अंदर हमारे पास, अ, जो है ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड है जो कि ज़्यादा एसिडिक है। आप डबल हेडेड एरो जो है देख सकते हैं, यानी माइनस एच, एच जो है वो रिमूव किया है एच पॉजिटिव को, उसके बाद चिलेशन हुई, कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बना है, यानी हाइड्रोजन इसके अंदर रिलीज कराना बहुत आसान है, इसलिए जितनी जल्दी हाइड्रोजन रिलीज होगा उतनी एसिडिटी ज़्यादा होगी। जबकि पैरा आइसोमर के अंदर ये लेस एसिडिक है क्योंकि यहाँ पर कोई इंट्रामोलिकुलर Hydrogen bonding नहीं हो रही, तो हाइड्रोजन को रिलीज कराना मुश्किल है, इसीलिए जो है ये लेस एसिडिक है। नेक्स्ट देखते हैं बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर इसका क्या इफेक्ट है। इंटरमोलिकुलर Hydrogen bonding जो है वो बॉइलिंग पॉइंट को इंक्रीज करती है क्योंकि इसके अंदर एसोसिएशन होती है। बॉइलिंग पॉइंट जो है किसी भी लिक्विड का वो इन्वॉल्व करता है separation of molecules for transition to vapours, और इसीलिए जो है ज़्यादा एनर्जी रिक्वायर होती है। किसी भी मॉलिक्यूल को तोड़ने के लिए एनर्जी जो है वो ज़्यादा चाहिए। तो इंटरमोलिकुलर Hydrogen bonding के अंदर जो है मॉलिक्यूल को तोड़ना मुश्किल होता है, और ये जो है इसीलिए बॉइलिंग पॉइंट को इंक्रीज करता है, जबकि इंट्रामोलिकुलर Hydrogen bonding जो है वो बॉइलिंग पॉइंट को डिक्रीज करती है चिलेशन की वजह से। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं इसके अंदर चिलेटेड सैलिसैल्डिहाइड बॉयल करता है 196 डिग्री सेल्सियस पे, जबकि पैरा आइसोमर बॉयल करता है above 240 degree Celsius. Do not forget to like, subscribe and share our channel. Subscribe our channel for more lecture.